Hi friends, मैं चंदन स्वागत करता हूं आपका Sabhi gyan sikhte raho यूट्यूब चैनल पे। इस video में मैं आपको बताऊंगा कि किसी भी video से audio को Kaise hatayen. तो ये जानने के लिए इस video को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और video पसंद आए तो video को लाइक करिएगा। तो चलिए video शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि किसी भी video से audio को Kaise hatayen. तो फ्रेंड्स, उसके लिए आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर से पावर डायरेक्टर ऐप को इंस्टॉल कर लेना होगा। मैंने पावर डायरेक्टर ऐप को पहले से ही इंस्टॉल कर चुका हूं। तो जब आप पावर डायरेक्टर ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे उसके बाद पावर डायरेक्टर ऐप को ओपन करना होगा। तो जब आप ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह से ये ऐप ओपन होने लगेगा। ये ऐप ओपन होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, तो आपको जल्दीबाजी नहीं करना है। तो जब पूरी तरह से ओपन होगा तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको न्यू प्रोजेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करके video का जो भी नाम आप रखना चाहते हैं वो आप टाइप करके रख लीजिए। जैसे मैं ऐसे ही रख लेता हूँ टेस्ट video. तो जो भी आपको नाम रखना है video का वो आप डाल लीजिए और उसके बाद आप यहाँ ओके पर क्लिक कर दीजिए। और उसके बाद आप वो video को सेलेक्ट कर लीजिए जिस video से आप audio को हटाना चाहते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि मैं इस video से audio को हटाना चाहता हूँ, तो आपको जिस भी video से audio को हटाना है आप उस video पर दो बार क्लिक करिए और उसके बाद आपका वो video यहाँ पर आ जाएगा। जैसे देख लीजिए ये video यहाँ पर आ चुका है और ऊपर के साइड कोने में आप यहाँ पर क्लिक करके video को प्ले करिए। देख लीजिए video प्ले हो गया और उसके बाद बैक करके इसको आप हटा लीजिए और उसके बाद आप चाहे तो video को यहाँ पर क्लिक करके रोक लीजिए और उसके बाद आप इस video पर क्लिक करिए और उसके बाद आप बैक करके इसको हटा लीजिए। और उसके बाद यहाँ पर आपको एक पेंसिल का आइकॉन दिखेगा, तो आपको यहाँ पेंसिल के आइकॉन पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ वॉल्यूम के ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर उंगली को दबा करके रखना है और इधर खिसकाते हुए बिल्कुल जीरो तक ले चल आना है। जैसे मैं जीरो तक ले चल आया और उसके बाद आपको यहाँ ओके पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही इतना कर देंगे उसके बाद उस video से audio हट जाएगा। जैसे देख लीजिए अब मैं इस video को यहाँ पर क्लिक करके प्ले करता हूँ तो देख लीजिए आवाज़ कुछ भी नहीं आ रहा है, आवाज़ सारा हट चुका है। देख लीजिए जबकि मेरे मोबाइल का आवाज़ फुल है लेकिन फिर भी video से audio नहीं निकल रहा है क्योंकि मैं इस video से audio को हटा चुका हूँ। तो इस तरह से आप किसी भी video से audio को हटा सकते हैं। और अगर जो आप चाहते हैं इस video को अपने मोबाइल gallery में सेव करना तो ऊपर के साइड कोने में आप यहाँ पर क्लिक करिए और उसके बाद आप यहाँ प्रोड्यूस video पर क्लिक करिए और उसके बाद आप यहाँ सेव टू gallery के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद जिस भी क्वालिटी में आपको करना है आप उस पर क्लिक करिए। जैसे मुझे एचडी में करना है तो मैं यहाँ एचडी पर क्लिक करता हूँ और उसके बाद आप यहाँ प्रोड्यूस पर क्लिक कर दीजिए। तो जैसे इतना कर देंगे उसके बाद वो video प्रोड्यूस होने लगेगा और पूरा हो करके कुछ देर के बाद वो video आपके मोबाइल के gallery में सेव हो जाएगा। तो इस तरह से आप किसी भी video से audio हटा सकते हैं। तो फिर मिलेंगे न्यू video में, तब तक के लिए बाय।